नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोग जब mumbai जाते होंगे तो वह T2 terminal पे उतरते होंगे और वहाँ से आपको T1 terminal जाना पड़ता है। बहुत सारी फ़्लाइट्स ऐसी हैं जिनको T2 से T1 terminal जा कर के ही पकड़ा जा सकता है। तो दोस्तों, आपके लिए यहाँ पर एक इंटर टर्मिनल कोच सर्विस भी है। जी हाँ दोस्तों, ये वो बस है जो आपको T2 से T1 terminal और T1 से T2 terminal ले जाती है। हम लोग तीन बज के चार मिनट पर इस बस में चढ़ गए थे और ये बस तुरंत रवाना हो जाती है जैसे ही इसके अंदर कंप्लीट सवारियाँ बैठ जाती हैं। दोस्तों T2 terminal से निकल करके हमने T1 terminal की यात्रा शुरू कर दी। दोस्तों, यह सर्विस एकदम फ्री है, आपको इसके लिए कोई चार्ज नहीं देना पड़ता और यह करीब करीब पाँच से छः किलोमीटर दूर T1 terminal तक लेकर के जाती है। अमूमन यहाँ पर बहुत भीड़ रहती है क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी फ़्लाइट्स आती ही रहती हैं। अगर आपकी बस एक बार मिस हो जाती है तो हर आधे घंटे पर आपको T2 terminal से T1 terminal जाने के लिए नई बस मिल जाएगी, इसलिए घबराएं नहीं। लेकिन अगर आपकी फ़्लाइट के बीच का टाइमिंग आधे घंटे से कम का है तो आप जैसे ही T2 terminal उतरते हैं तुरंत बाहर निकल करके इस बस को पकड़ लीजिए। ये एकदम फ्री है। अगर ये छूट जाती है और आपका टाइम बहुत शॉर्ट है तो वहाँ पर ऑटोज़ की भी लाइन लगी रहती है, वो भी आपको वहाँ तक पहुँचा देंगे, लेकिन वो कम से कम 100 या 150 रुपया चार्ज करेंगे। तो अपने समय को बचाते हुए हम तीन बज के तेरह मिनट पे T2 terminal से T1 terminal पहुँच गए। एंड I hope कि आपको इस तरह की इन्फॉर्मेशन हमारे चैनल से जब मिलती हैं तो आपने लाइक का बटन ज़रूर दबाया होगा। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।